नमस्कार दोस्तों, मैं हूं vinay anant और स्वागत करता हूं अपने चैनल vinay anant पर। तो आज बात करेंगे हम Rajasthan Vidhut various post online form 2018 के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं इसकी कुछ इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो सबसे पहले अगर बात किया तो नेम ऑफ पोस्ट, तो नेम ऑफ पोस्ट है Rajasthan energy various post online form 2018, ठीक है। तो पोस्ट डेट जो हुई है वो 22 मई को पोस्ट डेट हुई है। और शॉर्ट इन्फॉर्मेशन की अगर बात की जाए तो यह है कि state power companies of Rajasthan RVUNI and RVNL, AVVN और JVVN are other company are invited to combined recruitment for the various post online vacancy form. Those candidate of Rajasthan and other state are interested and eligible to following vacancy can read the full notification and apply online. तो ये था कुछ इसकी शॉर्ट इन्फॉर्मेशन। अब बात करेंगे कुछ और इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो important dates and application fees के बारे में बात करते हैं। तो इंपॉर्टेंट डेट जैसे कि आप देख रहे हैं 22 मई से इसका एप्लीकेशन स्टार्ट हो गया था, बिगिन स्टार्ट हो गया। Last date apply online form की तो 11 जून इसकी लास्ट डेट है। अब लास्ट डेट कंप्लीट फॉर्म 11 जून है एंड एग्जामिनेशन डेट जल्दी नोटिफाई हो जाएगी आपको। अब बात करेंगे एप्लीकेशन फीस के बारे में। एप्लीकेशन फीस ये है कि जनरल की 850 रुपये फीस है and general income less than 2.5 lakhs 550 income उसकी, ठीक है, 550 रुपये लगेंगे उसके फॉर्म फिल करने के, ठीक है। अदर रिजर्व कैटेगरी के 550 रुपये। तो pay the exam fees through debit card, credit card, net banking through आप फॉर्म की फीस पे कर सकते हैं। तो ये थी इंपॉर्टेंट डेट्स और एप्लीकेशन की इन्फॉर्मेशन। आप बात करें कुछ और इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो वैकेंसी डिटेल जैसे कि आप देख रहे हैं 3220 पोस्ट निकली है, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे एज लिमिट दे रखा है इसमें 1/1/2019। अच्छा, अब बात करेंगे पोस्ट नेम एंड टोटल कितनी वैकेंसी है एंड एलिजिबिलिटी क्या है, एज लिमिट क्या है, तो इस सब चीज़ के बारे में करके हम बात करेंगे। तो junior assistant, commercial assistant second post जो नेम है इसकी टोटल जो निकली हुई है 2110 पोस्ट निकली हुई है, सबसे ज़्यादा पोस्ट जैसे क्या देख रहे हैं यहाँ पे 3220 टोटल है, उसमें से 2110 पोस्ट निकली हुई है केवल junior assistant commercial assistant second की। अच्छा, अब इसकी हम बात करेंगे एलिजिबिलिटी के बारे में। एलिजिबिलिटी ये है कि bachelor degree any stream any recognised university in India, तो ग्रेजुएट होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम से, ठीक है। अब इसमें ओ लेवल एंड ये /CC और COPA TPC और डिग्री, ये भी एक क्वालिफिकेशन इसमें क्या कहते हैं एलिजिबिलिटी ये भी चाहिए, ठीक है। Degree slash diploma slash certificate in computer science slash computer application और inter with computer science slash computer application और polytechnic diploma in computer science and engineering, और इस तरीके से ये सारी चीज़ें मतलब इसमें मांगी गई हैं, ठीक है।
मोर डिटेल, अगर ज़्यादा डिटेल आपको जाननी है क्वालिफिकेशन के बारे में, जैसे कि आप एलिजिबिलिटी के बारे में, तो आप notification को विजिट कर सकते हैं। आप इसकी एज के बारे में अगर बात किया तो मिनिमम एज इसकी 18 और मैक्सिमम 43 एज है। अब बात करेंगे, अच्छा इसमें जो 18 से 43 एज ग्रुप जो दिखा रखा है, इसमें स्टेनोग्राफर की भी यही सेम एलिजिबिलिटी है और junior assistant, commercial assistant second की भी यही एलिजिबिलिटी है। अब बात करें टोटल पोस्ट में स्टेनोग्राफर की 14 पोस्ट निकली है, 114, एंड जूनियर अकाउंटेंट के बारे में अगर बात की जाए तो इसमें ये सेकेंड थर्ड पोस्ट के बारे में अगर बात की जाए तो 812 पोस्ट निकली हुई है, ठीक है। अब एलिजिबिलिटी के बारे में अगर बात की जाए तो bachelor degree commerce, BCom slash business administrator और CA और MBA finance और PG diploma business management और MCom, तो ये इसकी एलिजिबिलिटी है। एंड सेकंड के बारे में अगर विद O level CC, ये CCC and COPA इस तरीके से ये मांग रहे हैं सर्टिफिकेट, ये भी आपको देने हैं, ठीक है। तो ये इसकी भी एज 18 से 43 एज ग्रुप है, ठीक है। अब बात करते हैं जूनियर लीगल ऑफिसर JLO, ठीक है। तो ये फोर्थ पोस्ट है एंड 48 इसकी पोस्ट है। अच्छा, bachelor degree in law LLB any recognised university in India with 3 year course of professional degree, तो ये इसकी क्वालिफिकेशन एलिजिबिलिटी है एंड 18 से 43 इसकी एज है। अब बात करेंगे असिस्टेंट पर्सनल ऑफिसर के बारे में, APO के बारे में, तो 67 पोस्ट निकली हुई है जैसे कि देख रहे हैं आप। और इसमें bachelor degree in any stream in any recognised university in India with, ठीक है, तो master degree MA in social work और MBA और master in professional management slash human resource management HRM जिसे हम कहते हैं, तो development and slash industrial relation IR जिसे हम कह सकते हैं। तो ये चीज़ें इसकी क्वालिफिकेशन, इसमें एलिजिबिलिटी और उसके बाद post graduate diploma in labour law slash labour welfare के बारे में, ठीक है। तो and the personnel management slash human resource management slash industrial relation, तो इस तरीके से ये काफ़ी ज़्यादा एलिजिबिलिटी दिखा रखी है। तो मोर डिटेल, अगर ज़्यादा डिटेल आपको ज़्यादा जाननी है इसमें तो आप notification में विजिट कर सकते हैं। और इसकी भी एज 18 से 43 एज ग्रुप है। अच्छा, पर्सनल ऑफिसर PO के बारे में अगर बात करें तो 27 इसकी पोस्ट निकली हुई है और bachelor degree any stream in any recognised university in India with at least minimum 55% marks होनी चाहिए, ठीक है। तो master degree M in social work, MBA, PG personnel management slash human resource management, diploma development industrial relation and post graduate diploma in labour law, labour welfare and personnel management, human resource management, industrial relation 55% marks for general के लिए चाहिए। OBC के लिए इसमें OBC 55% relaxation of for SC ST के लिए दे रखा है, ठीक है। अब बात करेंगे अकाउंट ऑफिसर AO के बारे में, तो इसमें 42 पोस्ट निकली हुई है। और चार्टेड अकाउंटेंट CA के बारे में अगर बात करें तो इसकी ये ICWA और MBA finance उनके with at least minimum 60% marks चाहिए इसमें। और MCom.BCom with both 60% marks चाहिए। तो ये थी इसकी एलिजिबिलिटी। और एज के बारे में अगर बात करें 21 से 43 इसकी एज है। अब कंपनी वाइज वैकेंसी डिटेल निकाल रखी है, तो नेम ऑफ पोस्ट और ये RVU ये कंपनी है सारी, ठीक है। तो इस कंपनी वाइज में डिटेल निकाल रखी है। तो आप जैसे कि जूनियर असिस्टेंट कमर्शियल सेकंड में देखो 109 इस तरीके दे रखी है, तो आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा पोस्ट निकाल रखी है। कंपनी के वाइज जैसे 103 RVUN में पोस्ट निकालेंगे, 103 junior assistant commercial assistant second की, और 40 इसमें निकालेंगे, 912 इसमें निकालेंगे। तो इस तरीके से अलग अलग पोस्ट निकालेंगे जैसे कि आप देख सकते हैं। तो ये थी कुछ इन्फॉर्मेशन। और एग्जामिनेशन सेंटर के बारे में अगर बात किया तो राजस्थान वेरियस डिस्ट्रिक्ट, अब एग्जामिनेशन सेंटर जो पड़ेगा इसका वो राजस्थान वेरियस डिस्ट्रिक्ट जैसे कि Delhi NCR, Maharashtra, Madhya Pradesh, Gujarat, Punjab state only post wise examination centre for detail read notification, ठीक है। तो ये थी कुछ इन्फॉर्मेशन। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो like comment share and subscribe. और आप vinay anant vinay.96/anant पर जाके ऐप भी फॉलो कर सकते हैं।